Hello friends, the health care today में आपका स्वागत है। आज आपको बताने जा रहा हूं मैं चमड़ी के रोगों के बारे में। चर्म रोग जो होते हैं, जितनी भी स्किन प्रॉब्लम है, चाहे वो किसी भी तरह की हो, एक्जिमा हो, सोराइसिस हो या एलर्जी हो, किसी भी तरह की स्किन प्रॉब्लम के लिए आप किस तरह की आयुर्वेदिक दवाइयों का इस्तेमाल कर सकते हैं और उनसे आप क्या-क्या बेनिफिट ले सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो सोराइसिस है वो तो एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, यानी कि हमारे शरीर की जो इम्यूनिटी है वही हमारे शरीर की सेल्स को ख़राब करने लग जाती है, हमारे सेल्स को डैमेज, डैमेज करने लग जाती है, जिसकी वजह से ये इश्यू आता है। तो मॉडर्न साइंस में जो है डॉक्टर ये कह के टाल देते हैं कि इसका तो कोई ट्रीटमेंट नहीं है, बस सप्रेसिव थेरेपी चलेगी, उसमें स्टेरॉइड्स दिए जाते हैं ताकि जो है इम्यून सिस्टम दबा रहे, प्रॉब्लम दब जाती है लेकिन वो पूरी तरह से ठीक नहीं हो पाती है। लेकिन आयुर्वेद में इसका पक्का इलाज है, हंड्रेड परसेंट गारंटीड इलाज है। अगर आप अच्छे से परहेज़ करते हैं, साथ में दवाइयाँ लेते हैं, पंचकर्मा थेरेपी कराते हैं, तो इसका हंड्रेड परसेंट गारंटीड इलाज पॉसिबल है। इसमें देखिए, अगर आप दवाइयों की बात करें तो सबसे पहले जैसे गंधक रसायन है, वो बहुत ही अच्छा काम करता है। गंधक रसायन की आप दो-दो गोली सुबह शाम लीजिए, खदिरारिष्ट सिरप के साथ। बीस एम एल सिरप लीजिए, उसमें बीस एम एल पानी मिलाइए और उसके साथ दो-दो गोलियां गंधक रसायन की सुबह शाम खाने के बाद लीजिए। साथ में आप आरोग्यवर्धिनी खा सकते हैं और बसंत मालती रस खा सकते हैं। यानी दवाइयाँ तो कई तरह की है, उसके लिए आपको एक बार डॉक्टर की सलाह लेनी ज़रूरी है। वो कंडीशन के अकॉर्डिंग आपकी मेडिसिन डिसाइड होगी कि कौन सी मेडिसिन आपको दी जाएगी, क्योंकि एलर्जी के लिए सिर्फ गंधक रसायन ही काफ़ी होता है, और अगर आपको सोराइसिस है तो और भी मेडिसिन ऐड करनी पड़ती है, एक्जिमा है तो उसके लिए अलग तरह की मेडिसिन ऐड करनी पड़ती है। तो अगर आपको किसी भी तरह की स्किन प्रॉब्लम है तो आप एक बार डॉक्टर की सलाह लीजिए, किसी भी आयुर्वेदिक अच्छे वैद्य से आप मिलिए, आप इलाज कराएंगे तो मैं गारंटी देता हूँ हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट मिलेगा। सेकेंडरी स्किन की बात, स्किन के रोगों में जो मेन बात है वो परहेज़ का बहुत बड़ा वो रोल है इसमें। अब बहुत सारी जो स्किन प्रॉब्लम होती है वो हमारे उल्टा सीधा खाने की वजह से ही होती है, आयुर्वेद में जिसे विरुद्ध आहार कहा जाता है। जैसे कि आयुर्वेद में कहा गया है कि दूध के साथ कोई भी नमकीन चीज़, कोई भी नमक वाली चीज़ नहीं लेनी चाहिए, लेकिन आज की डेली लाइफ में आप देखते हैं दूध के साथ, चाय के साथ आप कुछ ना कुछ नमकीन लेते हैं, बिस्किट लेते हैं, तो बाद में जाके लॉन्ग टर्म में जाके उसका कोई ना कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है। तो परहेज़ बहुत ज़रूरी है इसमें। सबसे पहले तो आप नमक कम से कम इस्तेमाल कीजिए, दूध के साथ कोई भी नमक वाली चीज़ मत खाइए, और इसमें मिर्च मसाले जितना कम खाएंगे उतना अच्छा है। लाल मिर्च बंद करके आप काली मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं, थोड़ा हरी मिर्च खा सकते हैं।
और जितना ज़्यादा आप परहेज करेंगे उतनी ही जल्दी आपको रिजल्ट मिलना स्टार्ट हो जाएगा, दवाइयाँ उतना ही बेहतर काम करेगी। मैं तो अपने पेशेंट को सजेस्ट करता हूँ कि 15 दिन तक वो नमक मिर्च बिल्कुल बंद ही कर दे। मैं अपने पेशेंट्स को 15 दिन तक सिर्फ दूध, घी, बेसन की रोटी और सादी दाल इस पे ही रहने के लिए बोलता हूँ, या फिर सिर्फ फ्रूट्स खाइए, उबली हुई सब्जियाँ खाइए। 15 दिन तक अगर पेशेंट इतना कर लेता है तो आधी प्रॉब्लम तो उसकी वैसे ही सॉल्व हो जाती है बिना दवा के ही। सेकेंडरी, इसमें देखिए पंचकर्मा का बहुत बड़ा रोल है। लोग सोचते हैं कि दवाइयों से ठीक नहीं हो पा रहा, तो लोग लोगों की बातों में आके मान लेते हैं कि ये ठीक नहीं हो पाएगा, इसके लिए तो बस हमें स्टेरॉइड ही खाने पड़ेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। पंचकर्मा थेरेपी से आपको बहुत ही ज़्यादा, बहुत एक्सीलेंट रिजल्ट मिल सकते हैं और बहुत ही जल्दी। हमने ऐसे ऐसे पेशेंट देखे हैं जिनके पूरे शरीर पे सोराइसिस था, इवन उनके चेहरे पे भी, जिनकी फैमिली तक उनको छोड़ के जा चुकी उनकी इस बीमारी की वजह से, और वो पंचकर्मा थेरेपी से बिल्कुल पूरी तरह से ठीक हो गए। तो अगर आपको भी इस तरह की कोई भी समस्या है तो आप अपने वैद्य से सलाह लीजिए। आपको कोई ज़्यादा समस्या है, आपके आसपास कोई अच्छा डॉक्टर आपको नहीं मिल रहा है, आप हमसे कंसल्ट करना चाहते हैं, आप नीचे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कीजिए, हम आपको गाइड करेंगे इस बीमारी से आपको कैसे छुटकारा पाना है। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और जुड़े रहिए हमारे साथ। हम रखें आपका ख्याल।